नमस्कार आप देख रहे हैं SPNI न्यूज और आपके साथ मैं हूँ करांति सिंग्ग भारत जोडो यात्रा जो है अब शांत हो गई है भारत जोडो यात्रा केता है जो है राहूल गांदी अब रेस्ट पर चले गए हैं लेकिन इस बीच में यहां पर कनहिया कुमार की एक आवाज सुनने को मिली और आवाज भी ऐसी जो पूरी तरीके से तंज भरे माहोल में जो है मोदी सरकार की धजिया उड़ाती हुई ने जराई क्या कुछ कहा कर रही है कुमार ने चलिए इस खास रिपोर्ट के जरी देखें आज कल हम लोग क्या देखते हैं कि सारे राजनितिक विमर्स को जो है चुनावी परिनाम और यह बड़ी शर्म की बात है और बड़ी बेशर्मी से लोग जो है टीबी ए स्टूडियो में बैट करके बोलते हैं रिजल्ट आने के बाद हम सब को जो है अपने उपर एक सवाल खड़ा करना चाहिए कि जब रिजल्ट आ गया है तब ही आप क्यों कहते हैं रिपोटर भी बोलते हैं पार्टी के स्पोक्स पर्सन भी बोलते हैं अब असली खेला शुरू होगा क्या खेला शुरू होगा यह बेशर्मी हमारे आँक के सामने में हो रही है जब परिनाम आ गया है सिंपल मेजुर किसी पार्टी को आ गया है कि क्या खेला शुरू होगा यह जो बेशडमी और बैमानी है ना इसको हमको नैतिक बल देना बंद कर देना चाहिए चुनाव जीतने के अगर बात करते हैं मध्य प्रदेश की चुनाव हम नहीं जीत गए थे कैसे मध्य प्रदेश में हमारी सरकार चली गई क्या करनाटक में हम चुनाव नहीं जीत गए थे क्या गुजरात में हमने वो सिचुएशन नहीं देखा जो लोग यहां बैठे हुए हैं उसके उपर आप तमाम तरीके का आरोप लगाते हैं और वही लोग जो है जब भाजपा के दफ्तर में जाकर के बैठ जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा क्या इस पर हम सवाल खरा नहीं करेंगे आज इस देश में इंस्टिशूशन पर एटैक है और एलेक्शन एक कंपोनेंट है हमको दूसरे इंस्टिशूशन के भी बारे में सोचना परेगा पार्लियमेंट अ भीड में जाते हैं तो मास्क नहीं लगाते हैं जब रैलीर में जाते थे जब डिल्टा वेडियंट था दीदी ओ दीदी कर रहे थे बंगाल के चुनाव में जा करके डिल्टा वेडियंट था तब जो है मास्क नहीं लगा रहे थे और जब चीफ मिनिस्टर्स के साथ ओनला पर्लाम के आधार पर ये कहना कि कॉंग्रेस पार्टी खतम हो गई है तो देख लिजे कॉंग्रेस पार्टी खतम हो गई है तो जिस यात्रा को आप साथ सितंबर सा इगनोर कर रहे थे जिह हम दिल्ली के दर्वाजे पर पहुँचे हैं तो पेट में जबरदस्त मरोड पैदा हो गया है तमाम कोशिश कर रहे हैं कर दो कर दो